रादे रादे फ्रेंज जै सीरी कृष्णा स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में आज की इस वीडियो में हम कामिका एकाच्ची की व्रत कथा सुनेंगे कथा सुनने के लिए आप हाथ में थोड़े से फूली या तिल लेके कथा सुरू करेंगे सावन मास के कृष्ण पक्ष की एकाच्ची पवित्रा एकाच्ची अत्वा कामिका एकाच्ची कहलाती है इस दिन भगवान स्रीधर की पूजा की जाती है इस व्रत के करने से सभी कामनाओं की पूर्ती होती है इसी सही से कामिका एकादसी कहा गया है इसके करने से प्रम हत्या तक का दोस्निवारण हो जाता है वास्तों में यह बहुत पवित्र और पुन्यदानी व्रत है जो हर परकार के पापों से मुक्ती दिलाने में समर्थ है कुंती पुत्र धर्मराज युधेश्टिर बोले कि है भगवान मैंने आसार मास के सुक्ल पक्ष की देवसेनी एकादसी का विस्तार पुडवर पर्णन सुना अब आप मुझे सावन मास के क्रिश्न पक्ष की एकादसी की कथा सुना ये उस एकादसी का क्या नाम है तदा इस सुना इसमें कौन से देता की पूजा होती है स्री कृष्ण भगवान बोले हे राजन इस एकादसी की एक समय इस एकादसी का पावन कथा को थिस्त पितामा ने लोगखित के लिए नार्जी से कहा था एक समय नार्जी ने पूछा की है पितामा आज मेरी सावन के क्रिश्न कि एकाज़ी की कथा सुनने की इक्चा है। अब आप एकाज़ी की कथा विधी सहीत सुनाए। भीस्मपिदामा नारत के वचनों को सुनकर बोले। कि नारत जी आपने अतियन सुन्दर प्रश्न किया है। आप ध्यान लगाकर सुनिए। सावन मास के कृष्नपक्च की एकाज़ी का नाम कामिका है। एकाज़ी की कथा के सुन्ने मातर से ही वाचपैय यक का फल मिलता है। कामिका एकाज़ी के व्रत में संख चक गदधारी विष्नु भगवान की पूजा होती है। जो मनिस इस एकाज़ी की दूब दीप नवेद आदी से भगवान विष्नु की पूजा करते हैं। उन्हें गंगा स्नान के फल से भी बड़ा फल मिलता है। सूरी चंदर ग्रहन में केदार और कुरु छेत्र में स्नान करने से जो पूणि मिलता है वा पूणि विष्नु भगवान की भगती पूर्वा पूजा करने से मिलता है। शिरी विष्नु भगवान के पूजन का फल समुन्तर और वन सहीथ प्रित्मी दान करने और सिंग रासी वालों को गुदावरी नदी में स्नान करने के फल से भी अधिक फल प्राप्त होता है। भेक्ति पात्में गंड की नदी में इसनान करने से जो फल मिलता है वो फल भगवान की पूजा करने से मिलता है। संसार में भगवान की पूजा का फल सबसे अधिक है। भगवान की पूजा का फल सावन मास के क्रिश्न पक्ष की एकादसी के फल के बराबर है। अता भक्ति पुर्वा भगवान की पूजा बन सके तो सावन मास के क्रिष्ण पक्ष की कामिका एकाच्षी का ब्रत अवस्य करना चाहिए। आप भूसर्ण से युक्त बचरा सहीत गौधान करने से जो फल मिलता है वो फल कामिका एकाच्षी के ब्रत से मिल जाता है। जो उत्तम दिविच सावन मास के क्रिष्ण पक्ष की कामिका एकाथसी का व्रत करते हैं तथा स्री विष्णु भगवान की पूजा करते हैं उससे समस्त देव, नाग, किनर, फित्र, आदी की पूजा हो जाती है इसलिए पापों से डरने वाले बेक्ती को विधी विधान सही इस व्रत को करना चाहिए संसार सागर तथा पापों में फसे हुए मनुस्यों को इनसे छूटने के लिए कामिका एकाथसी का व्रत अवस्य करना चाहिए कामिका एकाथसी के व्रत से समस्त पाप नस्ठ हो जाते हैं संसार में इससे अधिक पापों को नस्ठ करने वाला कोई और उपाय नहीं है, हे नारज जी, स्वेम भगवा ने अपने मुख से कहा है कि मनुष्यों को आध्यात्मिक विद्या से जो फल मिलता है, उसे अधिक फल कामिका एकाथसी का वरत करने से मिल जाता है, इस वरत के करने से मनुष्य अंतिन समय में अनेक दुखों से युक यम्र जो मनुष्य सावन मास के क्रिश्न पक्ची कामिका एकाथसी को तुलसी से भक्ति पूर्वग स्री विश्नु भगवान की पूजा करते हैं, इस संसार सागर में रहते हुए भी इस प्रकार अलग रहते हैं, जिस प्रकार कमल पुस्ट में जल में रहता हुए भी जल से बर है सिरी विश्णु भगवान रत्न मोती मड़ी आद्या पुष्णों की अपेक्छा तुलसी दल से अधिक प्रसन होते हैं जो मनुष्ण भगवान की तुलसी दल से पूजा करते हैं उनके समस्त पाप नश्ठ हो जाते हैं हे नारज जी मैं भगवान की अतियंद प्रिये स्री तुलसी जी को नमस्कार करता हूं तुलसी जी के दर्शन मात्र से मनुष्ण के समस्त पाप नश्ठ हो जाते हैं और सरीर के स्पर्स मात्र से मनुष्ण पवित्र हो जाते हैं तुलसी जी को जल से सनान कराने से मनुष्ण स जो मनिस इस कामिका एकाच्ची की रात्री को जागरन करते हैं और दीबदान करते हैं उनके पूर्णियों को लिखने में चित्रगुप्द भी असमर्थ हैं जो मनिष एकाची के दिन भगवान के समने दीब जलाते हैं, उनके पित्र स्वर्ग लोप में सुधा का पान करते हैं. जो मनिष भगवान के समने घी या तेलगा दीपक जलाते हैं, उनको सुर्य लोप में सभी सहस्त्रो दीपकों का प्रकास मिलता है. पर तेक मनिष को इस ए अंत में विश्णू लोग को जाते हैं इसकामिका एकाच्ची के महत्तम पाख स्रवन पठन से मनुष्य सर्गु को जाते हैं राधे राधे जय सीरी क्रिश्णा